Subject Go में आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आप अपने कंप्यूटर का डिस्प्ले का जो है फॉन्ट साइज किस तरह से बढ़ा सकते हैं। डिस्प्ले का कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो भी राइट क्लिक करके आप जो फाइल यहाँ पे खोलते हैं और जब भी कंप्यूटर में यहाँ पे कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं तो यहाँ पे देखा होगा आपने बहुत छोटा छोटा जो है राइटिंग आता है अगर आपने HD graphics जो है इंस्टॉल कर रखा है अपने कंप्यूटर में। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप जो है ये फॉन्ट साइज जो है इसको जो है बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए अपने डिस्प्ले पे यानी कि डेस्कटॉप पे राइट क्लिक कीजिए, माउस का राइट बटन क्लिक कीजिए और उसके बाद जाइए पर्सनलाइज पे यहाँ पे, ठीक है। और पर्सनलाइज में जाने के बाद देखिए यहाँ पे इस पे जाइए डिस्प्ले पे, ठीक है। यहाँ विंडो 7 यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहे तो कोई भी विंडो हो इस तरह से जो है स्टेप जो है फॉलो करके उसमें जो है बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे डिस्प्ले पे क्लिक कीजिए। डिस्प्ले पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से राइट साइड में यहाँ पे देखिए ऑप्शन आता है और यहाँ लेफ्ट साइड में भी कुछ ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देता है आपको। तो यहाँ पे ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है नॉर्मल जो है यहाँ पे रहता है 100 पे, ठीक है, डिफ़ॉल्ट, ठीक है, 100% पे। तो यहाँ पे आपको करना है मीडियम 125% पे। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अप्लाई बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे अप्लाई बटन जो है यहाँ पे देख सकते हैं नहीं आ रहा है मेरे में। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि मैंने जो है पहले से ही कर रखा है, 125% जो है पहले से बढ़ा रखा है। तो आप जो है यहाँ पे क्लिक करके अप्लाई कर दीजिए और अप्लाई करने के बाद आपसे ये कहेगा, देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा देता हूँ, ठीक है। आपसे ये कहेगा लॉग ऑफ विंडो, ठीक है, तो लॉग ऑफ कर दीजिएगा, ठीक है। एक बार जो है कंप्यूटर को रीस्टार्ट कीजिएगा, अप्लाई करने के बाद रीस्टार्ट कीजिएगा, कंप्यूटर ऑन करके ऑफ कीजिएगा। तो उसके बाद आप देखेंगे कि ये जो है डिस्प्ले का जो साइज़ है ये बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। हाँ, जो भी यहाँ पे चीज़ें आ रही है लिखी हुई वो सभी चीज़ें जो है थोड़ा बड़े अक्षर में आने लगेगा। और अगर फिर से आपको जो है 100% पे क्लिक करना है तो फिर से जो यहाँ पे 100% पे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन आइए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है 100% ही क्यों रहता है, 125 क्यों नहीं रहता है। तो देखिए इसके लिए सबसे खास बात है कि 100% बाय डिफ़ॉल्ट इसलिए दिया गया है क्योंकि अगर आप 125% लेते हैं तो कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनमें बहुत सारा ऑप्शन होता है। ऑप्शन का तो वैसे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है, ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है सॉफ्टवेयर के खुलने के तरीके पे, ठीक है। तो कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो जिनको जो है खुलने के लिए बहुत ही चौड़ा लंबा चौड़ा जो है डिस्प्ले चाहिए, डेस्कटॉप चाहिए, तो वो सॉफ्टवेयर में कुछ ऑप्शन जो है वो कट जाते हैं। अगर आपने 125 वाला ये वाला ऑप्शन ले लिया, 125 वाला, तो उसमें सभी ऑप्शन जो है सॉफ्टवेयर में बड़े बड़े हो जाएंगे और उसके बाद कुछ ऑप्शन हो सकता है उसमें कट जाते हैं, ठीक है। ज़्यादातर ये नॉर्मल सॉफ्टवेयर में नहीं होता, जो हाई लेवल के वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है या ऑडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है या मूवी एडिटिंग सॉफ्टवेयर है, उन सब में जो है ये ज़्यादातर प्रॉब्लम आता है। तो अगर आप नॉर्मल यूज़र है, एक नॉर्मल यूज़र है, सीख रहे हैं कंप्यूटर या फिर आप काम कर रहे हैं टैली या अकाउंटेंट्स या डाटा एंट्री का काम कर रहे हैं आप, तो उसके लिए जो है आप 125 पे जो है रख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जितना कम आप परसेंटेज रखेंगे उतना आपके आंखों को ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा अपने स्क्रीन पे, तभी आप अक्षर पढ़ पाते हैं। लेकिन अगर डिस्प्ले पे मान लीजिए कोई चीज़ बड़े बड़े अक्षर में आ रहा है तो आसानी से आप जो है दूर बैठ के भी पढ़ सकते हैं उस चीज़ को, ठीक है।
तो ये खास बात होता है कि 125 जो है आप कर सकते हैं। तो मैं तो फ़िलहाल 125 यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं ज़्यादा हाई लेवल के सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं कर रहा हूँ और मेरे को अभी तक जो है कोई प्रॉब्लम नहीं आया है। अगर आपको प्रॉब्लम आता है, कोई ऐसा सॉफ्टवेयर आप बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं और इंस्टॉल कर लेते हैं जिसमें जो है कुछ ऑप्शन कट जाता है, तो बाद में क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसमें क्या करना है, आपको फिर से राइट क्लिक करना है अपने कंप्यूटर में और आना है यहाँ पे नीचे पर्सनलाइज में, और आने के बाद यहाँ पे जाना है डिस्प्ले पे और उसके बाद यहाँ पे लेना है आपको 100%, ठीक है, ये डिफ़ॉल्ट ले लीजिए और उसके बाद अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद देखिए इस तरह का एक ऑप्शन आता है, ये कहेगा लॉग ऑफ, तो यहाँ पे लॉग ऑफ कर दीजिएगा, ठीक है। जब भी आप अप्लाई करेंगे तो लॉग ऑफ ऑप्शन आएगा, चाहे आप यहाँ पे 100% ले लीजिए या 125 ले लीजिए, क्योंकि कंप्यूटर जो एक बार बंद होगा और बंद होने के बाद अपने आप कंप्यूटर ऑन हो जाएगा और ये ऑप्शन जो है काम करने लगेगा। जो भी डिस्प्ले पे यहाँ पे अक्षर आ रहे हैं वो बड़े बड़े अक्षर में आने लगेगा। तो इस तरह से जो आप अपने कंप्यूटर के फॉन्ट साइज़ को आसानी से बढ़ा सकते हैं। आगे आने वाले वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आपने Subject Go चैनल Subscribe नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो की जानकारी पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को Like कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और देखते रहिए Subject Go और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you.